इस चैनल पर हम आपके लिए मिस्टेरियस इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानकरे सबरपूर वीडियोज लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए और आने वाले वीडियोज की नोटिफिकिशन जल से जल पाए घडी दोस्तो प्राचिन काल में घडी केवल अमीर लोगों के पास हुआ करती थी अंग्रजों के समय में घडी को लोग जेब में रखकर घुमते थे सन 1905 में एक सामन्य घडी की किमत 15 सो रुपे हुआ करती थी जो सामन्य अदमी के लिए बहुत बड़ी किमत थी लेकिन आज के समय में घडी की किमत मातर 20 रुपे से चालू है टीवी टेलिवीजन को प्राचिन काल में लोग जादू ही डिबबा कहते थे जब टीवी का आविश्कार हुआ था तो यह बहुत ही महेंगी हुआ करती थी टीवी सिर्फ अमेर लोगों के घड़ों में पाई जाती थी क्योंकि यह उस जमाने में बहुत महेंगी हुआ करती थी किन्तो आज के समय में टीवी हर घड़ में पाई जाती है चाता चाते का उपयोग प्राचिन समय में सिर्फ अमेर लोगों के लिए हुआ था झाल झाल झाल